आज हम लोग आपके सामने एक ऐसे सिपाही का मामला लेके आए हैं जिसके बारे में जानने के बाद आप भी उनको सलाम जरूर करेंगे क्योंकि बताया जा रहा है कि उन्होंने एक महिला को मोत के मूँ से निकाला है पर खुद की चली गई है उनकी जान वो हो चुके हैं शहीद पूरी अपडेट के लिए मेरे साल लास तक जुड़े रहें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकिन को दबाएए इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए काफे सारे मामले हमारे सामने आते हैं जिसके बारे में जानने के बाद सिपाहियों के लिए इस्जत और भी जड़ा बढ़ जाती है ये एक्चली में इनका दिहान नहीं हुआ है हम तो हर एक देशवासी इतने ही बोल रहा है कि ये एक्चली में शहीद हुए हैं प्रग्या رाज के भरा भारी railway station से हमारे सामने ये मामला आरा है जहां पर बताया जा रहा है कि railway police में तैनात ज्यान चंदर की मौध हो चुकी है इनकी मौध जो है वो अच्चलि में train के नीचे आने से हुई है बताया जा रहा है कि रात को एक महिला आई थी और प्लैटफॉर्म नंबर दो पे रुकी हुई थी इस दुरानी उस वक्त वहां से कोई भी आच्छली में ट्रेन नहीं गुजरती है पर हैदराबाद की तरफ जा रही COVID-19 स्पेशल ट्रेन वहां से बहुत तीजी से निकल रही थी उस को वहां उस ट्रेन का वहां पर स्टॉप भी नहीं था यह जो ग्यान चंद्र है यह बहुत दूर से उस महिला को देख रहे थे पर उस महिला के पास वो जा रहे थे कि आखिरकार वो महिला क्या कर रही है बहुत ही नस्दीक थे कि पूछने वाले थे ट्रीन वहां से गुजरी और अवी इस महिला ने अपनी आपको आपको अच्छली में नस्दीक ही वहां पर रेलवे पट्रियों पर इसने चलांग लगा दी की मौत हो गई और वहां पर जो मौजूद लोग थे उन्होंने चल्द से जल्द सब लोगों को इसके बारे में बताया और महिला को नस्दीक होस्पिटल में एड्मिट किया गया और ग्यांचंद्र जो है जो शहीद हो चुकी है इनके माता पिता को जब उनके परिजनों को प पर सब लोगों को जान के काफे जदा अच्छा लगा इस बात का कि वो किसी और के लिए कोई जान नहीं देता पर इन्होंने किसी और को बचाने के लिए अपनी जान बिफता में डाल दी इसी के साथ मैं लेती हूं जाज़त बबाई ठेक के नमस्कार